नमस्कार दोस्तो जब भी आप जिम में वर्काउट करने जाते हैं तो जिम जाने से पहले आपको एक बहतर तयारी करके जाना चाहिए ताकि आप वहाँ पर एक बहतर परफॉर्मेंस दे सकें दोस्तो आप समझ गये होंगे कि मैं किस तयारी की बात कर रहा हूँ जी हां मैं बात कर रहा हूँ कि हमें जिम जाने से पहले ऐसा क्या खाना चाहिए जिससे हमारे शरीर को अच्छी खासी उटजा मिल सकें और हम वर्काउट करने के दोरान अपना 100% दे सकें तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि हमें जिम जाने से पहले क्या खाकर जाना चाहिए दोस्तों अगर आप जिम वर्काउट में अपना 100% देना चाहते हैं तो ऐसे में आपको जिम से पहले 2-3 केले का सेवन जरूर करना चाहिए इससे आपके बॉड़ी को अच्छी खासी एनरजी मिल जाती है जिसके वज़े से आप अपने वर्काउट में 100% दे पाने में काम्याब हो जाते हैं इसके अलावा आप जिम वर्काउट से पहले अपनी डाइट में बादाम आदी को भी शामिल कर सकते हैं इससे भी आपको ताकत मिलेगी साथ ही साथ यह विटामिन E, फाइबर, कैलसियम, पोटैसियम, आदी पोशक ततों से भरपूर होता है तो इसको भी अगर आप जिम वर्काउट से पहले खाते हैं तो इससे भी आप अपने जिम वर्काउट को बहतर बनाने में काम्याब हो पाते हैं दोस्तों अगर आप जिम वर्काउट में अपना 100% देना चाहते हैं, तो ऐसे में आप अपनी डाइट में ब्राउन ब्रेट को भी शामिल कर सकते हैं, इससे आपको कार्बो हाइडरेट, प्रोटीन और शरीर के लिए जरूरी वसा भी आसानी से प्राप्त हो जाती है, जिसके भी आपको अच्छी खासी उर्जा प्राप्त हो जाती है, जो कि आपके जिम वर्काउट को बेहतर बनाने का काम करती है, दोस्तों अगर आप जिम वर्काउट करने से पहले ग्रीन टी आदी का सेवन भी करते हैं, तो भी आपको अच्छी खासी उर्जा मिल जाती है, जो कि आपके जिम वर्काउट के लिए काफी लाबदायक होती है तो दोस्तों यह रही एक और स्वास्त की वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो सब्सक्राइब भी कर लिजेगा आप हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद